भीक, भिकारी और भिकारिन ये तीन सद्ध बुद्ध के समय में नहीं थे पाली में नहीं है यानि के पूरे जितना भी साहित्त है बुद्ध का जो भी सब्द आप तक बताए हैं बुद्ध ने उसमें ना भीक है ना भिकारी है ना भिकारिन है ये भीक और भिकारी और भिकारिन शब्द भिक्कु से बने हुए है भिक्कुनी से बने हुए है जो बाद में जब भिक्कु का और भिक्कुनी का सम्मान चला गया तो लोग उनको भिकारी या भिकारिन कहने लगे और भिक्का कहने लगे क्योंकि जो भिक्कु सब्द है वो तीन सब्दों से मिलके बना हुआ है वो बना हुआ एक तो भद है भद माने होता है बहुत अच्छा व्यक्ति यानि जो बहुत अच्छा व्यक्ति होता है चाहे वो नर है चाहे वो नारी है उसको भद बोलते है बद्पुरिस ये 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 बद्पुरिस या अच्छी है, पाप वाली है या पुन वाली है, गुड है या बैड है, उसको अख्छी बुला गया है, और मन्तु माने होता है वाला, यानि कि ऐसा व्यक्ति जो अच्छा है आँख वाला है, तो इस भद अख्छी मन्तु से शौट फॉर्म में जो सब्द बना उसको बोलत होएं, तो पाली के अंदर ना भिकारी है, ना भीक है, ना भिकारी इसलत है, और ना ऐसा कोई सब्द वहां दुनिया में कहीं आचीद से दिखाई दिया, यह सब्द बाद में बने हैं, तो तीन तरह के काम करते हैं, यह जो कहते हैं, आजिख आधि वी सीरिल चल रहे हैं, जो कहानी आ रही हैं, जो कविताइं आ रही हैं, जो लोग और बना रहे हैं, जो धम के वारे में नहीं जानते हैं, बुद्ध के वारे में नहीं जानते हैं, वो बुद्ध के हाथ में एक कटोरा पकड़ा देते हैं, और कटोरा को लेके भिक्कू और वो घूमते रहेते हैं, अरे थोड़ा तो अकल लगा लो आप, थोड़ा तो समझ लो, थोड़ा तो पढ़ लो जब series बनाते हो, जब script बनाते हो, या अकल को पूरा डबे में बंद कर देते हो, थोड़ा पढ़ो नहीं तो किसी से research करा लो, थोड़ा पैसा दे दो, पैसा नहीं देते हो, कोई भिक्व होता है, या भगवान बुद्ध का जो भिक्व संगे, या खुद भगवान बुद्ध है, 24 गंटे वो जो पातर है वो जो बरतन है जिसमें वो खाना खाते हैं जिसमें पिंड लेते हैं या पिंड पात होता है जिसमें पिंड का दान होता है वो लेकर नहीं घूमते 24 गंटे उनके साथ रह सकता है मगर हाथ में लेके नहीं घूंते कि 24 गंटे चाहिए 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 उनके खाने का नियम है जब सर के उपर जब यहां धूपा जाती है उसके बाद में खाना खाते नहीं है और उससे पहले खाना लेते हैं उनका नियम है कि वो जाके खड़े हो जाते हैं एक दरवाजे पर जाके और आराम से खड़े रहते हैं जब वो जो घर का मालिक है या मालकिन है जब वो देख लेते हैं और देखने के बाद भिक्को को पता चल जाता है क्योंकि भिक्को की निगा नीचे रहती है मगर उसको आ जालते हैं, उनकी निगा नीच आखी रहती है, तो उसका वो अनुवदन करते हैं। अनुगोद्र ले उसका धbecca सिखाते है इसके बनिर ये जब उसको धcomb भौजड़न लिया मैं फिर वह देखते हैं कि जो खाना है बजन के पता चल जाता है क्या जो मिला है कया वह सफिशीयंट है कैश का तो नहीं है, आगे और जानी के आपशकता तो नहीं है, अगर सफिचेंट है तो वहां से बापेस आजाते हैं, नहीं सफिचेंट है तो अगले दरवाज़े जाके खड़े हो जाते हैं, पूरे दिन में पांच से ज़्यादा दरवाज़े पर खड़े नहीं होते, मिल गया खा वात्र को, बरतन को, कटोरे को लेकर गोमेंगे क्यों? मजाग कर दिया, आपने तो धम का इतना बड़ा मजाग बना रखा है, 24 गंटे सीरिल में दिखाते हो, कि भगवान बुद्ध चीवर में हैं, और उनकी हाथ में कटोरा है, और कटोरा लेकर घूम रहे हैं, जैसे वो भिकारी हैं, जैसे वो अरे दुनिया वरका नंबर एक का गयाता है, जो पूरी दुनिया को धम दान देता है, धम सिकाता है, और जो कभी फिरी में नहीं खाता है, वो कटःोर लेके घूमिगा है। यतनी बिजदी करते हो तुम अपने भारत की बिजदी करते हो, यजे भारत में इतनी बड़ी सिक्षा है, पूरी दुनिया उसको मानती है। तुमको शरं नहीं आती है। तुमको लाजल नहीं आती। पिर सीख तो लो कम से कम, लोजी की सीख लो, कोई भी आदमी अगर आज की डेट में कोई गरीब भी अगर मांगने आएगा, तो क्या 24 गंटे कटो लेकर खड़ा ही रहेगा, चाहिए, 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 कोई कुस्तोस हो तो, वो तो पढ़ाने वाले टीचर है, द धम को खतम किया गया, उसके बाद में लोगों ने उनका चीवर पहन के, उनके कपड़े पहन के, और कटोरा लेकर गूमने लगे, वो भिक्कु नहीं है, वो भिक्कु के भेस में, भिक्कु जैसे और लोग है, जिनको बाबा बोलते हैं, जिनको संत बोलते हैं, जो 24 गंटे अपना जोला लेकर मांगते रहते हैं, खटा करते हैं, भिक्कु कभी नहीं खटा करता है, भिक्कु कभी नहीं मांगता, भिक्कु नहीं कभी नहीं खटी करती है, वो आज भी उनका नियम है, अगर वो इस नियम से हटते हैं, तो वो ना भिक्कु है, ना भिक्कु नहीं है ये बिल्कुल सेंट परसेंट बिल्कुल ठीक है तो यहां तीन बाते हैं एक तो है भिक्का चरिया अब भिक्का चरिया क्या है भिक्का चरिया होता है कि वो जब भिक्कु जाता है भिक्का चरिया के लिए ये भीक चरिया नहीं है ये ध्यान रखें और ये पिंड चरिया भी नहीं है, मतलब भोजन मांगने की चरिया भी नहीं है, चरिया का मतलब है जो अपना काम करते हैं, जो उस काम करने को चरिया बोलते हैं, तो भिक्ता चरिया क्या है, भिक्ता चरिया में वो सुबह उड़ता है, वेपसना साधना करता है, अपना नहात बिक्का चरिया और भिक्का चरिया मैंता है भिक्का चरिया खाली तब है जब वो गाओं जाता है और जाके वो मांगता है और भिक्कु चरिया जो 24 गंटे में वो काम करता है वो भिक्कु चरिया है सुबह उठेगा नाएगा दोएगा साधना करेगा फिर वो अपनी जो भिक्का चरिया है उसमें जाएगा भिक्का चरिया के बाद आएगा फिर वो अपना बागी काम ध्यान साधना में लगाएगा अपना जो आराम है राम है उसको साफ करेगा और रात को सनलाइट से पहले वो अपना सब कुछ ठीक करेगा फिर पसना साथना ध्यान में लगाएगा अपना दीपग जडाएगा, बाती बनाएगा कोई काम उसको करना हो क्योंकि सारे काम वो खुद ही करते हैं तो कोई काम उन्हें करना है वो करेगा तो ये है पूरी पूरी भिक्को की चरिया और एक है पिंड चरिया, पिंड चरिय का मतलब है खाने की चरिया, खाने की चरिया सिर्फ इतनी है कि जब वो भिक्को भिक्का चरिया में जाता है, उस समय से लेके जब उसको खाना मिलता है, पिंड मिलता है और पिंड के खाने तक जो काम करता है उसको पिंड चरिया बोलते है या पिंड पात बोलते है या पिंड जो दान होता है उसको बोलते है किसने पिंड दान दिया वो पिंड चरिया में आता है उसने पिंड को मिक्स किया खाया उसने आपस में बाटा खाया बरतन को धोया उसके बाद अपने बैग मे रख लिया या अपने चीवर में रख लिया और उसके बाद पिंड चरिया उसकी खत्म हो गई बिक्कु बिकारी है और वो भीक मांग रहा है और वो कुछ मांग रहा है यानि बिक्कु बिक्कती नहीं करता 24 गंटे बिक्कु जो बिक्कती करता है वो 24 गंटे की उसकी अपनी चरिया है अपना काम है भिक्को जीवन में जो भी काम करता है उसको भिक्कती बोलते हैं कि ये भिक्कती करता है तो ये जो भिक्को का जो बताया हुआ है या भिक्कन हो गया उसकी जीवन चरिया का जो नावन उसको भिक्कन बोलते हैं तो इस बात को अपने दिमाग में सेट कर लीजिए इसका पृतिवात कीजिए, इसका विरोध कीजिए अगर भगवान बुद्ध या भिक्कों के हाथ में कोई ऐसा चित्रन करता है, कोई ऐसा पोश्टा बनाता है कि 24 गंटे वो जो पिंड पात है, जो पात्र है जिसको भिक्का पात्र बोलते हैं, या जिसको पतन बोलते हैं वो 24 गंटे लेके घूम रहा है, ऐसा नहीं होता वो साधना करते हैं, विपस्ना करते हैं, अपना भिक्कों जीवन जीते हैं भिकती करते हैं पूरे दिन भिकती करते हैं पिंट पात नहीं करते हैं पूरे दिन धन्यवाद तो आपको liberty है आपको छूट है ये सबी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी ज कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्चा में मतंशरनं गच्चा में धमशरनं गच्चा में संघंशरनं कच्छा में